सुप्रभात मेरे कक्षा आठ के छात्रों, आज हम पढ़ेंगे पाठ तीन, स्नेह, आपकी पुस्तक गुनिका से। एक दिन उमा स्नान करके पूजा कर जा रही थी। वहाँ उसे शशि मिला जो घबराया हुआ था। उमा ने उससे पूछा कि क्या हुआ? वह बहुत घबराकर बोला कि चाची मुझसे बात मत करो वरना ताई मुझे बहुत मारेंगी। उसने पूछा क्यों? परंतु वह जवाब ना दे सका। इतने में निरुपमा आती है और उन्हें देख लेती है और उसे कोसने लग जाती है, ये कहकर कि बहू इस अभागी बच्चे से दूरी बना के रखो। पहले तो अपने माँ बाप को खा गया, फिर अपने ताऊ को। उमा ये सब सुनकर चौंक उठी। बहुत दिन तक यही सब चलता रहा। एक दिन शशि के रोने की आवाज़ सुनी तो उमा दौड़ी चली आई और देखा कि निरुपमा उसे मार रही थी, यह कहते हुए कि चोरी करना सीख गया है। उमा ने बीच बचाव करते हुए शशि से सच्चाई पूछी तो उसने बताया कि उसे दो दिन से खाना नहीं खाया था तो रसगुल्ला खा लिया। यह सब सुनकर उमा का दिल भर आया और वो बेहोश हो गई। उसकी तबीयत कई दिन तक खराब रही, जिसका दोषी शशि को ही ठहराया। वह गर्भवती थी। उसके पति ने यह सलाह दी कि अगर वो शशि को खुश देखना चाहती है तो उन्हें अलग रहना होगा, जिसके लिए वह सहमति दे देती है। उसको एक पुत्र हुआ जिसका नाम अशोक रखा। शशि स्कूल से आते वक्त उनसे मिलता, परंतु कुछ दिन वह नहीं आया। उमा को चिंता हुई और निरुपमा के मकान में जाकर देखा कि शशि की हालत बहुत खराब है। निरुपमा रसोई में थी। आहट सुनकर बाहर आई। उमा को देखकर उसका क्रोध उमड़ गया। चीखकर बोली, तुम यहाँ क्यों आई हो? उमा ने अपनी जेठानी की तरफ देखा और बोली, तुम्हारे अंदर जो आग जली है उसी की भूख बुझाने आई हूँ राक्षसी। और उसने अशोक को उठाकर उनके चरणों में डाल दिया। आई स्वर में बोली, जीजी इसे खाकर अपनी आग शांत कर लो, मेरे शशि को मुझे दे दो। यह कहकर वह वहाँ से शशि को अपने साथ ले गई। इस कहानी का सार यह है कि स्नेह पर किसी का अधिकार नहीं होता। धन्यवाद।